अफगारिस्तान प्रिमियर लीग में हजरत उल्लाज जजई का शांदा प्रदर्शन जारी है उन्होंने रविवार को खेले गए लीग के चौदवे मुकाबले में काबुल जवानन की ओर से खेलते हुए एकी ओर में छे छक्के जड़ डाले इस दुरान उन्होंने बारह गे जजई ने हाली में अफगानिस्तान प्रिमियर लीग में पचपन गेंदों में 124 रनों की पारी खेली थी हजरत उल्लाज जजई ने बल्क लेजंड्स के गेंदबाज अब्दुल्ला मजारी के एक ओवर में छे छक्के लगाए इस ओवर में एक अतिरेक्त सहित को 37 रन मने बल्क लेजंड्स ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओबरों में 6 विकेट के नुकसान पर 244 रन मनाए बल्क लेजंड्स की ओर से वेस्ट इंडीस के विस्फोटक बल्लेबाज क्रिस गेल ने 80 रनों की ताबर तोड़ पारी खेली 48 गेंदों की अपनी पारी में गेल ने 10 छक्के लगाए जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी काबुल जवानन की ओर से हजरत उल्ला जजजई ने 17 गिंदों में 62 रन रॉंकी ने 47 शहीद उल्ला और इंग्राम ने 47 और 29 की पारी खेली अलाकि वो अपनी टीम को जीत नहीं दिला सके काबुल जवानन साथ विकेट पर 223 रन ही बना सकी और 21 रन से मुकाबला हार गी टीटी में सबसे 30 पचास रन पूरे करने का रिकॉर्ड टिम इंडिया के स्टार बल्लेबास युवराज सिंग और विस्टिंडीस के बल्लेबास क्रिस गेल के नाम है युवराज ने कारनामा 2007 में टीटीटी वर्ल्ड कप में इंग्लैंट के खिलाब बनाया था युवराज ने भी उस मैच में इच्छे चक्के जड़े थे वहीं गेल ने बिग बैश लीग में 12 गिंदों में हाप सेंचुरी लगाई थी नेक्स नाइन स्पोर्टस डेस से अब इलाश की रिपोर्ट